नमस्कार साथियों, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं के के सर अपने यूट्यूब चैनल पर फिर से आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा विषय जो है भारत और चीन के आर्थिक संबंधों पर आधारित है। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, happy Diwali नहीं दिवाला। वाकई में जब हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे तो ये चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी कि क्या है वास्तव में दिवाली है कि दिवाला है, कि भारतीय व्यापार का कितना भाग चीन अपने पास लेकर चला जाता है। हम वीडियो पर आगे बढ़ते हैं। वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दीजिएगा। आप देखिए, भारत के बाज़ारों में चीन की बढ़ती दखलंदाजी से भारतीय कारोबारी बहुत परेशान है। यानी भारतीय मार्केट में जो चीनी उत्पाद आ गए हैं वो उससे जो भारत की जो अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था के जो उसमें काफ़ी खलल मच गई है, क्योंकि जो प्रॉफिट का ज़्यादा भाग है वो चीन चीनी कंपनियां ले जाती हैं सस्ता माल दे करके। और एक सिंपल सा टोगो होता है कि फैशन के दौर में गारंटी की इच्छा न रखे। चीनी ड्रैगन ने भारतीय बाज़ारों को पूरी तरह से अपने गिरफ्त में ले रखा है। भारत की कुल आयात का पूरी तरह से चीन पर निर्भर। बहुत से ऐसे सेक्टर हैं जहां से भारत चीन से इंपोर्ट करता है, वो पूरा सेक्टर चीन पर ही निर्भर करता है। अब हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे। चीन जब चाहे तब भारतीय बाज़ारों में कर सकता है मानामानी। इसका मतलब है ऐसे बहुत से उद्योग क्षेत्र हैं जहां पे कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स, कुछ ऐसे पार्ट्स होते हैं, अगर चीन आज देना बंद कर दे किसी कारणवश तो उन फैक्ट्रियों में ताला लग जाएगा। यानी भारत की पूरी तरह निर्भरता चीन के ऊपर है। ऐसे करीब 25 से 30 परसेंट ऐसे पार्ट पार्ट्स हैं जो कि चीन से ही आते हैं। दिवाली के समय यह जो चीन का कारोबार होता है लगभग 60 से 70 परसेंट बढ़ जाता है और जो फ़ायदा मुनाफा का अंश होता है ये चीनी कंपनियां ले जा सकती हैं। जैसे हम देखते हैं चीनी चीनी फुलझरियाँ, चीनी झालर, चाइनीज झालर, चाइनीज फुलझरियाँ, Chinese gift item, Chinese toy और चाइनीज़ मोबाइल, ये सब हम ज़्यादातर दीपावली में परचेजिंग करते हैं और इनका ज़्यादा ज़्यादा हिस्सा जो होता है चीन अपने लाभांश चीन ले जाता है। चीन की इस बढ़ती ताकत का भारत के पास कोई भी जवाब नहीं है वर्तमान में, लेकिन हम भविष्य में इस जवाब को लिया जा सकता है भारत सरकार चाहे तो। जल्द ही इसका विकल्प नहीं मिलेगा तो चीन कर देगा भारत को दिवालिया। अमेरिका समेत विश्व के सभी देश बाजारों में चीन को रोकने के लिए कर रहे हैं कोशिश। यहाँ पर हम एक छोटा सा डेटा आपको देना चाहेंगे। आप यहाँ वीडियो में पीछे देख रहे होंगे कि भारत के साथ चीन का व्यापार क्या है। जो व्यापार घाटा, सबसे पहले मैं व्यापार घाटा ये फिस्कल डेफिसिट टर्म समझा दूं कि जब हम किसी देश से आयात और निर्यात दोनों करते हैं तो अगर हम आयात ज़्यादा करते हैं और निर्यात कम करते हैं तो हमारा होता है व्यापारिक घाटा। अगर हम निर्यात ज़्यादा करते हैं और आयात कम करते हैं उस देश के साथ तो वो होता है हमारा व्यापारिक लाभ। तो हम चीन के व्यापार में हम व्यापारिक घाटे में हैं, चीन के साथ हमारा व्यापारिक घाटा है और वो छोटा मोटा नहीं, बहुत ज़्यादा व्यापारिक घाटा होता है। आप देख सकते हैं कि चीन के साथ हम उन्नीस सौ इक्यानवे से और 2022 तक का जो हमारा औसतन आयात है वह एक सौ अट्ठावन बिलियन है और यह एक सौ अट्ठावन बिलियन जुलाई 2022 में 814 बिलियन तक पहुंच चुका था, 814 बिलियन तक पहुंच चुका था। हालांकि एक हफ्ते बाद ही थोड़ी सी गिरावट आई थी, लेकिन औसतन उतना माना गया है। ये मैक्सिमम आप सोचते हैं 814, जहां हम 5 ट्रिलियन डॉलर के पास पहुंचने जा रहे हैं, वहां पर हमारी कंपनियों का, हमारी व्यापारिक चीज़ों का लाभ अधिक से अधिक चीन ले जा रहा है। अब हम देख सकते हैं 2021 में हमने चीन से कितने माल आयात किए। आप देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड गैजेट्स जो है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड गैजेट में हम देखेंगे 26 और machinery nucleus reactors and by boilers में 18 डॉलर, अट्ठारह, ये सब हमारे वैल्यू जो है बिलियन में है। आप इस तरह ऑर्गेनिक केमिकल्स में आप देख सकते हैं, प्लास्टिक्स में देख लीजिए, फर्टिलाइजर्स में देख लीजिए, ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब चीज़ें हम चीन से आयात करते हैं। कितनी मात्रा में आयात करते हैं, पार्ट्स, मिसलेनियस केमिकल प्रोडक्ट, ये सब हम चीन से, ये सब बिलियन में हैं, इनको आयात करते हैं और इन सब का अधिक से अधिक लाभांश चीन लेता है। इस तरह से इस चीन के बढ़ते व्यापारिक घाटा को हम सिर्फ Boycott china से ही नहीं रोक सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तथा अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा। धन्यवाद।